जब ठाकूर आयें तो उनके आदर और सेवा होनी चाहिए अब पचासो ठाकूर रख लिए तो हम पचासो भोग थोड़ी लगा पाएंगे तो घर में उतना ही ठाकूर जी रखे जितनी सेवा बन जाए जिससे हम तो इतना तक निशेत करते हैं कि कार्ड में ये भगवान की ज राइच भी राजबान कर लिए पुराने फेख दिये तो भगवान का भी प्रशन होंगे तुमको क्या समझते तुम्हारी पूजा से वो तुमने आदर ही नहीं किया कि बहुत कट अरता दिखाते हैं बहुत भावना करते हो अपने इस्ट का पमान कर रहे हैं इसान सिंगला गुरुदेफ आपकी चर्ड़ों में कोटी-कोटी प्रनाम जोट इनका प्रिशन है कि बहुत सारे लोग क्या होता कि तोफे आदी में प्रभू की मूर्तिया आदी दे देते हैं क्या चीज तोफा अब देते हैं बड़्डे गिफ्ट हैं भेंट के उसमें तो अभी घर में तो एक ही वीराजमान कर सकते हैं अब पता लगा कुछ दिन में 10 15 हो गई नहीं नहीं लेना चाहिए हम नहीं लेते हैं वो तो फूरा पैक कर के देते हैं अच्छा हम अपने ठाकूर की सेवा के सिवा इतनी हमारी सेवा विराजमान है अब हम सब विराजमान नहीं कर सकते हैं अलग-अलग भाव से अलग-अलग तो हम दर्संद कर लेते हैं प्रणाम कर लेते हैं उन्हीं को वापस कर लेते हैं भाई थाकूर विराज मान का मतलब सेवा होनी चाहिए अलमारिम थोड़ी इसे की धूल पड़ रही है नहीं विराज मलुको यह आपको भेट दे रहा है प्रणाम है भेट को गले लगाया वापस ने दिया कि हम इनको अपने घर में ले जाकर कि हमारे घर में विराज मान है हम इनको सोपीश की तरह ने रख सकते जब ठाकूर आए तो उनके आदर और सेवा होनी चाहिए अब पचासों ठाकूर रख लिए तो हम पचासों को भोग थोड़ी लगा पाएंगे तो घर में उतना ही कार्ड में यह भगवान की जो छवियां छपती हैं जो नाम छपते यह नहीं छपने चाहिए आप समय सारणी दे दिजिए ब्या की और अद उत्तम से उत्तम कार्ड बना उसमें फूल बना दीजिए उसमें और भी ब्या के दूला दुलेहिं बनाकर जैमाला पैनाति आईसे कर दो अब प्रिया प्रितम बना दिए राधा-कृष्ण बना दिए भगवान सीव पारवती बना दिए अब वो तो प्रभू के नाम चाप रहें अब जिस हम नाम की उपासना करते हैं उसे नाम को तमाखों में चाप रहें अब वो जो पैक खुटपास में जाएगो पैर पड़ेगा तो जो कमपनी वाला है उसकी दुरगती होगी क्योंकि उस नाम और रूप तो अपमानित कर रहा है मात्र तब ही फैक्टरियों में बड़े बड़े हान और नुक्षान और आतंक मचते हैं बहुत होस में रहना चाहिए पैसा कमाने के लिए बहुत से उपाए हैं भगवान के रूप नाम का आसारा लेकर पैसा मत कमाओ पैसा कमाने के लिए आपके लिए बहुत सामागरी है थेला रखा वहीं आप जूता पहने खड़े तो अपराद नहीं लगेगा आप कितना सम्मान करते हैं अपने प्रभू की छवियों का इसलिए तो हम सब की बुद्धी ब्रष्ट हो जाती है कोश्टर छपवा दिये उसमें भगवान की भी छवी बनी हुई है अपनी भी छवी बनी हुई हो गुरू भी बैठे है आचारी भी बैठे है ओटर फार के नाली में फेक दिये गए क्योंकि तुम धर्म कोई सूक्ष्म भाव को नहीं समझ रहे हो तुम भगवान का अपमान कर रहे हो हमें लगता नहीं लेना चाहिए ऐसे थोड़ी कि बैठ में आप सबको प्रभू बाट रहे हैं प्रभू के थेले बाट रहे हैं आप वो बैठ को बैठ को तरह लेगा वो कोई भगवान मान के लेगा हाँ जिसके सद्धा है तो जाओ आप बैठ देओ जाके खरीदो जाके और फिर लाओ और पद्धती से बिराज मान करके उनकी सेवा करो वो बात ठीक है खिलवार में भेठ देना थोड़ी है ना भेठ देना चाहिए नो भेठ लेना चाहिए प्रभू के रूपों के हाँ अगर सेवा भावना तो फिर जरूर ले लेनी चाहिए लेकिन घर में सबके ठाकुर विराज मान है और वो कहां पचास जगे विराज मान करके भोग लगाएगा तो अनादर ही तो होगा अपने आदेखो कितने श्वारती है पूजा का सबया तो गड़े से लक्षमी जी खरीद लाए पूजा की उनकी इसके बाद कहां रहते हैं जानते हो दरवाजे की किसी कोने में ऐसे हो फिर जाके किसी पीपल ब्रक्षे के लिचे या ऐसे बैठे दिखाई देते हैं हम कह रहे हैं कि अगर आपको तो ऐसी जगे सम्मान पुर्वक उनको पधरा हो या उनको शमाधिस्त कर दो जहां उनका अपमान नहो वही धूल पड़ रही वही तुम्हें सरम नहीं आती कि वही भगवान है तुमारे जिनकी तुमने सिंगासन में बैठकर पूजा की थी उन्हीं को उठा कि तुम ऐसे अगर उत्षो मना लिया तो फिर उनको शमाधिस्त या जल में शमाधिस्त कर दो या जल के आसपास पवित्रदेश में गड़ा करके और पुश्पूर आदि डाल करके समाधिस्त कर दो उपर से लेप कर दो अपने इस्ट का सम्मान करना तो सीखे ऐसे थोड़ी कि जितनी मन आयो उतनी छविया टांग ली और जब मन आया छवी एक हम जा रहे थे तो एक जगे मार्ग में इतने शुंदर प्रभु की छवी पड़ी थी सीछा टूटा हुआ ऐसे उठाया चाती से लगाया फिर जा करके उनको तो अब ये भाव तो कैसे और उन तो नई छवी भी राजवान कर ली पुराने फेख दिये तो भगवान का भी प्रशन होंगे तुमको क्या समझते तुम्हारी पूजा से तुमने आदर ही ने किया एक बार राधा बाबा घीतावाटिका में तो यहां से वो घंस्या अब इस पर किसी का पैर पड़ेगा तो सारे पुर्णे नस्ठ हो जाएंगे बावा बैठके पूरी रज जहार जहार के ऐसे कर और फिर तुलसी के घेरा में डाला जहां जिसे बोले भूल कर भी जमीन में न रिखना देखो संत जन कितनी महिमा जानते हैं नाम की अब वही नाम चपे हुए हैं कितने ऐसे थैले कितने ऐसी सामाग्रिया जिनमें भगवन नाम चपे हुए हैं अब वो सब ऐसे कैसे यही हम देखते हैं फाल करके नाली उम फेक दिये जाते हैं भगवान के नाम भगवान के रूप यह सब अपराद है ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंक इसे ऐसे खुलापमान के लिए comfort को किसी ढहीं के नीचे मत रख़ो ऐसा करना चाहिए stell कि मानसिकत기는 क्व कि मॉन कहते सक्वस्पास लेड़ हमने महीं बता एक वह अज़ेश्य कर पेपर हमने लिग दिया रहा तो अभी सारा काम मंगल होगा अगर किसी कार्ड में छाप दिया राधा किष्णी के छवी तो मंगल किसे कहते जानते हो अज़ वो नाम किसी के पैरों की नीचे पड़ेगा उसका अपमान होगा तो तुम्हारा मंगल नष्ट हो जाएगा जबान पे लिखो नाम राधा हरदय पे धारन करो राधा दिमाग में रखो राधा ये गाड़ी में लिखने के लिए नहीं है ये कार्डो में लिखने के लिए नहीं है ऐसा नहीं है, मंगल भौन भगवान का नाम जबान पे रखना है, नाम जीह जप जागें जोगी, जबान पे रखना है, हरदय पे धारन करना है, प्रविश्च नगर कीज़े सब काजा, हरदय राख कोसल पुर्रा, यहां मंगल होता है, हरदय में तुम ब्यविचार हो, गंद के देख लिए इसका मंगल हो रहा है मनमानी करके देखो जो गुर्मुक के जो संताग्यांन पर उसही का मंगल जो मनमानी आUCकरन करेगा कभी मंगल नहीं हो सकता जिस नाम कौ सिंगासनं के भी राज के भोग लजाते है counting च्रना मरत पीटें वह इनाम अगर गाड़ी में लिखे दिया वही नाम आपने कार्डों में लिखे दिया क्या दसा होती है आप विचार करके देखो तो यह सब अज्यानी जन है मनमानी आचर हमारे धर्मे में यही बड़ी बात है कि बहुत कटरता दिखाते हैं बहुत भावना करते हूं अपने इस्ट का खुद अपमान कर रहे हैं खुद अपने इस्ट का पमान कर रहे हैं स्रीक्रश्ण हमारे गुरु हैं आचाद हैं हमारे प्रभू हैं कहा ऐसा सम्मान हो रहा है तो हम लोग खुद अपने धर्म के हानी कर रहें और धर्म के याड से अपनी वासनाओं की पूर्ती कर रहें इसलिए हमारे अंदर धर्म का प्रभाव प्रकासित नहीं हो रहा है वो सोच रहे मंगल हो रहे ऐसे मंगल नहीं होता है मंगल होता है तसमा सास्त्रम प्रमाणमते कार्या कार्यों विवस्तितों कार्यों और अकारी की विवस्ता सास्त्र प्रमाणित होनी चाहिए अब ये सब काम अर्थ की प्रधानता के लिए हो रहे